MR Series नेक्स्ट हम आज से स्टय भास चार्ट को यूज्ज करना, लेकिन आजम जुकि पृणा है पिक्चर भी इनसर्ट पिश्च विल सिक्ट हैं वो दें वियो और आपको नए वीडियो की नोटिफिकेश्न जरूर, मिलती रहे की पांता कि अंक्त एंसेट किया हुआ है जिसमें हमने एक टेबल बनारखी विह टेबलखी है पांप्रिचर ओप दिन टेबल में एंसेल हुआ ti तेबल जयता है ङाहिए अटना इसaters शेल करना है किसी एक पर्टिकुलर आइटम को लेकित अच्छल उनका जो सेल हुआ है यह है तो टार्गेट और एक्छल जो वैल्यू है वो दोनों हमारे सामने दे रखी है अब हर एक परसन ने कितना काम किया है कितना टार्गेट उनका अच्छी हुआ है यह सारी चीजे हम एक बार के तो यह बार चार्ट देखे इस तरह से आपको मॉडिवाय उता हो दिख रहा है तरह से इस प्रशांद का अगर देखना चाहे तो प्रशांद का तरह से अजिए आपका यह वो तेन सो पर चाहिए और इस पिक्ट्र भी आपको साथ में लिखाए ज़िए और इसने अच्छी तो देखिए लेट्सो पर आपका यह बार चार्ट को यूज कर सकते हैं यह कैसे बनाया जाता है बहुत ही सिंपल है आये चलते हैं बनाते हैं इसको सबसे पहले हम एक नए शीट लिए लेटे हैं यहां से अब हम यह बढ़ा टेगा लेते हैं अब इस देटा को हम हम यह उपे रए हमारे पास ऐनेंगए पर अटेख पर एंक नाम और रहती है उसको आम को पर के distributed continuar है यही नाम हम वापस उपर भी कॉपी ले लेते हैं यहां पर यहां पर यह जो टार्गेट और एक्षिल है इसको हमें यहां पर क्या करना है डेटा वैलिडेशन से सेट करना है तो हम डेटा वैलिडेशन बना लेते हैं तो डेटा वैलिडेशन में जाएंगे डेटा टैब में data validation में और यहां से हम लेंगे list का option जैसा हमने पहले भी लिया हुआ है और source में target और actual यह दोनों सेल को सरेख कर लेंगे तो यहां पर ही हमारी list बन जाती है यानि हमारा target और actual value दोनों यहां पर आ जाती है इसको हम थोड़ा सा format same यहीं दे देते हैं उसके बाद यहां पर next जो चीज हम करेंगे कि box size यानि जो picture हमने यहां पर add की हुए इसकी size जो है वो कितनी रखनी है वो हमें यहां पर set करने पढ़ेगी तो हम यहां पर एक column बना देते हैं box size के नाम से यह हमने box size set कर लिया है box size कितनी चाहिए जैसे हमने यहां पर रख ली 10 अब यह 10 जो box size हमने set की है वो यहां पर सभी में set होना चाहिए उससे पहले हमें यहां पर data validation जो हमने बनाए हुआ है यहां पर इस टेबल का जो target और actual values है वो कैसे आएगी तो उसके लिए हमें एक formula यूज करना पड़ेगा यहां पर सबसे पहले value पूछा जा रहा है तो we look up value कौन सी बनेगी यह value हमारी यानि first जो sale है first employee का जो नाम है वो हमें ले लेना है उसके बाद table अरे table अरे यानि कौन सी table है actual value कहां मिलेगी हमको जो main table है उसको select कर लेंगी यह हमने select कर लिया पिर column index number अब यहां पर यहां पर कि हमें column index number कितने देने हैं लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखेंगे column index number देने से पहले यहां पर हमें एक छोटा सा step लेना पड़ेगा column index number अगर हम 2 लेते हैं 3 लेते हैं तो वो single हो जाएगा हमें यहां पर match को use करना है कि हमें उस particular column number को ही लेना है तो match का काम ही यह है कि particular row य तो हमें यहां पर use करना पड़ेगा match का formula उससे पहले एक चीज़ का ध्यान रखना है कि यह जो हमारे पास A11 से थे यानि जो हमने table select की है इसको हमें यहां पर fix reference देना पड़ेगा यानि dollar का sign लगाना पड़ेगा F4 करके dollar का sign लगाएंगे क्योंकि हमें उसको fix करना है नहीं तो क्या होगा कि वो change नहीं हो पाएगा और बारवार हमें value सही नहीं मिल पाएगी तो इसको fix reference में हमने set कर लिया उसके बाद column index देने से पहले हमें यहां पर लेना है match का formula तभी हमें सही actual column मिल पाएगा match लिया we look up value किया है हमारे लिए look up value जो अब हमारे लिए जो बनेगी वो है हमारी यह actual target जो हमने बनाया है जहां पर data validation set किया है वो वाला sale हमको लेना है और इसको भी हमें fix reference में set कर देना है f4 paste करके उसके बाद next जो चीज हम से पूछी जारी है वो है look up array look up array जो है वो है हमारा यह कौन सा column number हम से पूछा जा रहा है किस column में target है किस column में actual है किस इस column में ने है तो वो हमें यह लेलेना है इसकी जो हैडिंग हमने बना रखी है वो हमें लेना इसको भी fix reference में set कर देंगी कुछ इस तरह से उसके बास एक्जक मैश के लिए हमने जीरो क्रेस कर दिया लो क्रेस कर दिया ख लो कर दिया कॉमा एक्जक मैश यह बूप का यहां पर यहां पर तारगेट ول्यु को साथ मैच को यूज करते हैं अगर आप डॉक पिसलिज लेशह जर नहीं देते हैं जिन पर उमने दीया है तो घर कर के दीजे का तो यहां पे जहां जहां पे हमने चाहां आपको भी आप मिरीस देना हर शुम्रा तर मया तो भी में धार थे लिया किर्ट करफाया तब सेट 情況 हर एक वे लिए हमने खाई मस्की Leg TV वाद इसको learnt और दोनों चीजह है तो इसको चेंज करने की जरूद नहीं पड़ेगी इसको इसको फिक्स करना जरूदू अज़रूरी तो यह धीज़ का ज़गाई रखिएगा कि फिक्स रेफनेस हमें कहाँ पर यूज़ करना पिर हमें यहां पे box size set करने हैं box size जो हमने 10, 12, 8, ली हैं जो भी हम लेते हैं वो हम अपने picture के अकार्डिंग set करेंगे कि picture कैसी है उसके अकार्डिंग हमें वो सारी चीज़ सेट करने पड़ेगी तो यहां पे वो चीज़ सेट करने के लिए आपको क्या करना है सिंपल सा तरीका equals to किया यह नंबर लिया और इसको भी fix reference में set कर देखे अभी मैं आपको dollar का use बताती हूं कि fix reference क्यों किया जाता है यहां पे मैं आपको बता देखे जैसे मैंने यहां पे इसको fix नहीं किया और मैंने यहां पे 10 को ले लिए अब यह जो हम यहां पे change करेंगे तो यहां पे भी change होगा जैसे यहां पे किया यहां पे हो गया तो समय ने आई बात कि जहां पर हमें fix करना है वहां पर dollar का sign लगाना है अब 10 करेंगी तो सबी जगे पर आपको क्या मिल जाएगा, 10 होजाएगा 20 करेंगी तो क्या मिल जाएगा, 20 हो जाएगा यह इस तरह से हमें fix reference set करना परेंगा यहां तक हमने इसको अच्छे से सेट कर लिया है अब हमको क्या करना है चार्ट बनाना है तो यह हमें सलेक कर लेना है यह जो हमने टेबल बनाई है उसको सलेक करने के बाद इंसर्ट में जाना है इंसर्ट में आपको यहां पे बाड चार्ट के अंदर यहां पे आपको यह सेक रेकिनवाला ये हमने चार्ट इंसर्ट कर दिया, एक पर जब आए को चार्ट दिखा PACY दे रहा है अब चार्ट में थोड़ा सा मोड़िफाय करना पड़ेagit लूक का मैं को कि इन इसको बती है, तो है टा अधर हुग ह कुरू हमें ये चार्ट capacit वाला भी हमें Series option में, Series option के अंदर आपको ये gap width मिलेगा, आपको इसकी gap कम करनी है, थोड़ा-थोड़ा कम करते जाहिए, जादा भी एकदम यू नहीं, बहुत जादा कम भी नहीं, लेकिन हाँ, आमको उसकी size थोड़ी सी बढ़ानी है, ये देखिए हमने इसकी size थोड़ी सी बढ़ाई है, अगर और आप करेंगे कम, ये देखिए, इस तरह से कम, हम आप कम करते जाते हैं, देखिए, ये देखिए, इस तरह से ये gap इनकी बढ़ जाती है, हमने इसको select किया, orange part को हमने select किया, boxy size अभी हमारे पास 20 दे रखिए, हम यहाँ पे इसको 25 करके देखते हैं, देखिए, थ इसके अंदर एक पार्ट और होता है, उसको भी आप select करके थोड़ा सा अगर बढ़ाना चाहें, तो इसको थोड़ा सा बढ़ा भी सकते हैं, इस तरह से थोड़ा सा बढ़ जाएगा, अब हमें ये जो box की size है, देखिए, हमें square shape मिल गई है, तो अब हम इसमें picture set कर सकते हैं सिर्फ आपको ये orange part ही select करके और box की size आप यहां पे ले लेंगे, थोड़ा सा हमें सही नहीं लग रहा है, 30 पे ही सही है, हम 30 ही कर देते हैं, ये देखिए हमारा 30 पे ही सही है, और एक picture इसमें set हो जाएगी, अब ही देखिए, सारे orange part select है, अगर आप सारे orange part select करेंगे, तो एक ही picture सप्पे set हो जाएगी, हम पे हमको सभी employees की अलग अलग picture set करनी है, double बार click करेंगे इसको, एक single को, उसके बाद यहां पे field option में जाएगे, ये field option ये format data point वाला option खुल जाता है, right click करके format data point ये वाल option आप सलेक करेंगे, तो ये वाल option खुलेगा, अलड़ी खुला हुआ जैसे हमने click किया, फील पे जाएगे, फील पे आपको यहां पे picture और texture फील ओप्शन लेना है, यहां से insert करना है, कौन सी picture आप insert करना चाहते हैं, वो picture आप उस employee की यहां पे set करते हैं, यहां पे set हो गई, यहां पे set हो गई, यह प्रशांत की है, इस तरह से हम और भी set कर सकत हैं, हम picture और texture में जाएंगे, insert करेंगे, यह देखिए, इस तरह से एक एक picture, one by one picture हम इस तरह से ही set करते जाएंगे, यह देखिए, इस तरह से हमने सारी pictures, boxes में set कर दी है, और वो boxes भी हमारे सही तरीके से set हो गए है, अब आप देखिए, यहां पे जो हमने data validation में target और actual को set कि अगर हम actual value लेते हैं, तो देखिए, उस employee की actual value दिखाई देती है, और उन employees के face भी आपको यहां पे दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि हमने उनकी photo यहां पे set की है, यह देखिए, target लेंगे, target बन गया, उनका target क्या था, और उनने कितना achieve किया है, उनने actual value उनके कितनी रही है, तो यह काफे interesting है, हमने आपको कुछ इस तरीक से बताया, आप इसको और अलग-अलग pattern पे use कर सकते हैं, तो bar chart को थोड़ा सा interesting बनाना हो, तो employees की pictures भी उसमें हम set कर सकते हैं, आप अगर fruit scale का बनाते हैं, तो fruit set कर सकते हैं, आपने अगर किसी और चीज का, जिसे car का बना रहे तो car set की जा सकते हैं, बहुत सारी चीजें हैं, आप किसी भी तरीके से उसको set कर सकते हैं